हेलो गाइज, इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो ट्रेडर्स को फंड प्रोवाइड करती है। तो अगर आप ट्रेडर हैं और आपके पास फंड नहीं है तो आप इस फर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप इनके प्रोग्राम चूज कर सकते हैं, या तो आप इंस्टेंट फंडिंग वाला प्रोग्राम ले सकते हैं या बूट कैंप वाला प्रोग्राम ले सकते हैं। तो आप जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीक के forex market analysis में स्वागत है। तो ये फोरकास्ट का पहला वीडियो है जहां पर हम सभी forex के पेयर्स को एनालाइज करेंगे। ब्रोकर्स के लिए जैसे मैंने बताया हुआ है, आप मेरी वेबसाइट पर जा सकते हैं forex salary connect dot com और यहाँ पर forex ब्रोकर सेक्शन में आप देख सकते हैं जो भी मैंने रिकमेंडेड ब्रोकर दिए हैं उनके लिंक वहाँ पर दिए हुए हैं, आप वहाँ पर अकाउंट खोल सकते हैं अगर आप मेरी membership में खोलना चाहते हैं, जैसे कि एक्सनेस, टिकमिल या एफ एक्स टी एम। और ये वीडियो बनाया हुआ है जो आप देख सकते हैं कि कौन सा ब्रोकर मैं मेनली यूज़ करता हूँ इन इंडिया में। और बाद में फिर आपको कोई इशू आता है डिपॉजिट विड्रॉल में, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। तो अब देखते हैं सबसे पहले आने वाले हफ्ते में कौन कौन सी न्यूज़ है जो forex को इम्पैक्ट करेंगी। तो हम यहाँ पर forex कैलेंडर में चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं forex कैलेंडर में ये सिक्स अगस्त से थर्टीन अगस्त तक का कैलेंडर है और कौन कौन सी न्यूज़ है जो आने वाले हफ्ते में इम्पैक्ट करेंगी forex पेयर्स को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले ट्यूसडे को ऑस्ट्रेलियन डॉलर के ऊपर छः बजे सुबह के एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो ओजी में आपको यहाँ पर काफ़ी वॉलेटिलिटी मिलेगी। उसके बाद छः बजे के आसपास यूएसडी के ऊपर बैक टू बैक न्यूज़ है जो काफ़ी इंपैक्ट करेंगी। उसके बाद वेंसडे को अगर आप देखें तो सीपीआई की जो मेन न्यूज़ है वो छः बजे के आसपास है। तो यहाँ पर बैक टू बैक काफ़ी न्यूज़ है जो इंपैक्ट करेंगी, तो छः बजे शाम को। उसके बाद अगर आप फिर आप देखें थर्सडे को, फिर यहाँ पर पीपीआई की न्यूज़ है और कोर पीपीआई, तो ये भी अगेन छः बजे। तो शाम की जो भी कैलेंडर है, यूएस सेशन आपका काफ़ी बिजी रहने वाला है। और फ्राइडे को भी अगर आप देखें साढ़े ग्यारह बजे सुबह के यहाँ पर आप देख सकते हैं जीबीपी के ऊपर काफ़ी न्यूज़ है जो इम्पैक्ट करेंगी। और उसके बाद फिर यहाँ पर हाई न्यूज़ है जो यूएसडी के ऊपर साढ़े सात बजे। तो यूएस सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। पिछले हफ्ते आपकी एनएफपी की न्यूज़ थी तो काफ़ी न्यूज़ थी, बैंक रेट का डिसीजन भी था पाउंड के ऊपर। अब यहाँ पर है जो है इतनी वॉलेटिलिटी नहीं है, पर न्यूज़ जो है वो मेनली आपके यूएस सेशन में है और थोड़ी न्यूज़ आपकी यूरोप सेशन में है जीबीपी के ऊपर और या फिर आपके एशियन सेशन में ओजी के ऊपर है। अब चलते हैं हम अपने फोरकास्ट में। तो सबसे पहले गाइज अगर हम देखें यूएस डॉलर इंडेक्स को, तो काफ़ी अच्छा रन था जो ऊपर की तरफ मार्केट में चला था और ये काफ़ी दो तीन हफ्ते से अब मार्केट में नीचे की तरफ मूवमेंट आना शुरू हुआ है, मतलब कि यूएस डॉलर में थोड़ी वीकनेस आपको मिल रही है। पर लास्ट वीक में आप एनएफपी के नंबर या बाकी नंबर भी देखें, यूएसडी में काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहे और दो वीक्स पहले उन्होंने इंटरेस्ट रेट भी इंक्रीज किया अगेन। तो यहाँ पर आकर अगेन अगर आप देखें तो हम यहाँ पर अब अगेन कंसोलिडेट कर रहे हैं, सेम एक रेंज में आ चुके हैं और ये एक जो है एक सपोर्ट एरिया है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हमें देखना होगा क्या ये सपोर्ट एरिया को ब्रेक करता है तो तो हमें वीकनेस मिल सकती है यूएस डॉलर में और बाकी पेयर्स ऊपर की तरफ जा सकते हैं, नहीं तो अभी ये इसी रेंज में यहाँ पर चले या ऊपर की तरफ। अगर ये ऊपर की तरफ जाता है तो यूएसडी डॉलर अगेन स्ट्रॉन्ग है और बाकी पेयर्स आपके वीक रहेंगे। अब चलते हैं बाकी पेयर्स में, अब देखते हैं।
सबसे पहला पेयर गाइज हमारा यूरो यूएसडी। अगर यहाँ पर आप देखें, मैंने 29 जुलाई को आपको बताया था कि हम यहाँ पर मार्केट में एक रेंज में चल रहे हैं, इसी रेंज में यहाँ पर हम मूवमेंट कर रहे हैं। जब तक आपको कोई ब्रेकआउट ना मिले ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, मैंने आपको टारगेट बताए थे ऊपर भी और नीचे की तरफ, तब आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। नहीं तो आप छोटे टाइम फ्रेम में जाकर इसको छोटे शॉर्ट टर्म के लिए रेंज ट्रेड कर सकते हैं। और आप वही देखिए मार्केट सेम इसी रेंज में यहाँ पर मूव कर रही है, कोई ज़्यादा आपको मूवमेंट मिली नहीं है। अब आने वाले हफ्ते में यूरो यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, अगेन सेम गाइज, मार्केट में कंटिन्यूसली डाउन था, यूरो आपका वीक था, पैरिटी पर आया यूएसडी के और ये एक शार्प मूव दिया और उसके बाद again same consolidate consolidate mode में हम यहाँ पर चल रहे हैं। तो जब तक आपको कोई ब्रेकआउट नहीं मिलता है, मैं नहीं कहूँगा कि आप अभी इसमें कोई लंबे टाइम के लिए देखें। अगर आप बाई भी करते हैं, डाउन नीचे बाई कीजिए, ऊपर सेल कीजिए, या ऊपर सेल कीजिए, डाउन नीचे बाई कीजिए, जब तक कोई आपको ब्रेकआउट ना मिले। और ब्रेकआउट अगर नीचे की तरफ होता है तो हम प्रीवियस लेवल यहाँ तक का टेस्ट कर सकते हैं, और अगर ऊपर की तरफ भी होता है तो हम one point zero four zero five three हम यहाँ तक के टारगेट देख सकते हैं जो आपकी प्रीवियस सपोर्ट एरिया के पास है। तो यूरो यूएसडी अभी कुछ खास मूवमेंट मुझे नहीं मिली है, मैं एक्सपेक्ट करूंगा कुछ ब्रेकआउट मिले तभी मैं इसमें ट्रेड कर सकता हूँ। सेकंड पेयर गाइज हमारा पाउंड यूएसडी, यहाँ पर थे हम 29 जुलाई के आसपास। मैंने कहा था हम अगेन एक ट्रेंड में यहाँ पर चल रहे हैं ऊपर की तरफ। ये सपोर्ट एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जब तक हम इससे ऊपर ऊपर हैं बाय के लिए आप डेफिनेटली देख सकते हैं। 29 जुलाई मार्केट यहाँ पर आई, अगेन सेम चैनल के अंदर ही मैंने आपको बताया था कि टारगेट यहीं पर रखिएगा या मैक्सिमम आपकी सपोर्ट एरिया यहाँ से हो सकता है। और उसके बाद देखिए यहाँ तक गया, उसके बाद अगेन मार्केट कहाँ पर आ गई है, सेम सपोर्ट एरिया में। अब नेक्स्ट वीक में पाउंड यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज ये एक अच्छा खासा रन था जो ऊपर की तरफ मार्केट ने दिया, सपोर्ट एरिया रेसिस्टेंस एरिया पे मार्केट यहाँ पर गई, अपने चैनल को यहाँ पर आप कहें कि सपोर्ट एरिया को इसने ब्रेक किया और मार्केट नीचे कहाँ पर आ चुकी है, एक सपोर्ट एरिया में यहाँ पर आ चुकी है। और ये एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आप देखिए सपोर्ट एरिया मार्केट कई बार यहाँ पर बाउंस कर चुकी है। अब हमें यही देखना होगा, अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर देखें तो बाई के लिए देख सकते हैं, मैं कहूँगा टारगेट आप इससे ऊपर मत देखिएगा two one three nine two. Long term के लिए मैं कहूँगा अभी आप यहाँ पर देखिए मार्केट का वेट कीजिए, क्या ये यहाँ पर रिटेस्ट करती है, कंसोलिडेट करती है। अगर ये इसको ब्रेक करे फिर तो हम नीचे की तरफ टारगेट देखेंगे, जो रिटेस्ट करेगी 1.18 लेवल तक का टारगेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हमें देखना होगा, अगर बाई के लिए हम देखेंगे इस लेवल को ये ब्रेकआउट करे, कोई रिट्रेसमेंट मिले, उसके बाद फिर आप बाई की अपॉर्चुनिटी हम ट्रेंड कंटिन्यूशन ऊपर की तरफ देखेंगे। तो यहाँ पर जो मेरी एक्सपेक्टेशन है अभी के लिए मैं कहूँगा शॉर्ट टर्म के लिए बाई देखें तो टारगेट यहाँ पर, यहाँ पर आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिए, अगेन पहला टारगेट यहाँ पर, अगर इसको भी ब्रेक करती है नीचे और ये यहीं से कंटिन्यू जाती है फिर हम 1.18 यहीं से देख सकते हैं। तो ऑब्जर्व कीजिए पाउंड यूएसडी किस तरीके से बिहेव करता है, उसके बाद ही फिर आप अपनी कोई अपॉर्चुनिटी देखिए। अगला पेयर गाइज हमारा ओजी यूएसडी। अगर यहाँ पर देखें मार्केट एक चैनल के अंदर ऊपर की तरफ जा रही थी और यहाँ पर हम सपोर्ट एरिया और ऊपर की तरफ देखें रेसिस्टेंस एरिया, यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ नहीं जा पा रही थी। यहाँ पर भी मैंने आपको बताया था जब तक हम इस एरिया से ऊपर ऊपर हैं आप बाई के लिए देख सकते हैं। मार्केट यहाँ पर गई, रिटेस्ट किया अगेन चैनल के अंदर टारगेट यहाँ पर, और दोबारा से फिर शार्प मूव डाउन कहाँ पर, अगेन सपोर्ट एरिया में। अब अगले हफ्ते में हम क्या देख सकते हैं, अब देखिए मार्केट कहाँ पर आ चुकी है। हम यहाँ पर एक support area, solid support area में आ चुके हैं। हमें देखना होगा क्या ये इस मार्केट इस एरिया को होल्ड करती है या ब्रेकआउट देती है। अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट देती है फिर हम point sixty seven seven six seven यहाँ तक का टारगेट देख सकते हैं, या यहीं से ऊपर की तरफ जंप भी दे तो मैं नहीं कहूँगा कि आप पॉइंट सेवेंटी से ऊपर अभी टारगेट प्रॉफिट इसमें रखिए, क्योंकि अभी ये यहीं पर रेंज बाउंड मार्केट बन सकती है और इसी एरिया में यहाँ पर चल सकती है। अगर ये इस एरिया को यहाँ पर ब्रेकआउट दे फिर हम ऊपर की तरफ ट्रेंड कंटिन्यूएशन देखेंगे और point seven two zero seven one तक का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। तो इनिशियल जो मेरी ऑब्जर्वेशन रहेगी, मैं अभी यहाँ पर रेंज बाउंड में मैं ट्रेड करने की सोचूंगा और अगर ब्रेकआउट मिलता है नीचे की तरफ हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखेंगे और ऊपर की तरफ जाता है फिर बाई के लिए देखेंगे। अगला पेयर गाइज हमारा एनजीडी यूएसडी। अगर यहाँ पर आप देखें हम तो 29 जुलाई के आसपास इस एरिया में अगेन सेम जो बाकी पेयर आपने देखे यूएसडी के अगेंस्ट सेम यहाँ पर भी हम ट्रेंड के अंदर ही हम इसमें कंटिन्यूस चल रहे थे और मैंने कहा था नीचे जाए आप बाई कीजिए, ऊपर जाए सेल कीजिए, ट्रेंड के अंदर ही कंटिन्यू कीजिए या यहीं पर मार्केट अभी कंसोलिडेट कर सकती है क्योंकि अभी हम यहाँ पर रेसिस्टेंस एरिया में, हम यहाँ पर टॉप पर गई, नीचे डाउन, ऊपर की तरफ हायर हाई भी नहीं बनाया और कहां पर हम सपोर्ट एरिया में आ चुके हैं। अब एनजीडी यूएसडी आपका जो मार्केट है वो सपोर्ट एरिया में आ चुका है। हम यहाँ पर देखिए अगेंस्ट सॉलिड ऑजी यूएसडी की तरह ही यहाँ पर भी एक सपोर्ट एरिया है। हम यहाँ पर एक ट्रेंड में भी यहाँ पर चल रहे हैं, ऊपर की तरफ मार्केट नहीं जा रही। आप कहें कि यहाँ पर हेड एंड शोल्डर का पैटर्न भी बन चुका है। तो जो भी आप जिस तरीके से आप ट्रेड करना चाहें देख सकते हैं। अगर ये यहाँ से ये ब्रेकआउट देता है फिर आप टारगेट इसमें पॉइंट सिक्सटी एट हंड्रेड यहाँ तक का जो प्रीवियस सपोर्ट लेवल है यहाँ तक का हम देख सकते हैं। अगर ये ब्रेकआउट नहीं देता है तो फिर आप विद इन अ रेंज इसी रेंज में यहाँ पर टारगेट में देख सकते हैं और ऊपर की तरफ पॉइंट सिक्सटी थ्री फोर हंड्रेड यहाँ तक का टारगेट हम देख सकते हैं। अगर ऊपर की रेसिस्टेंस को देखें तो पॉइंट सिक्सटी फाइव फोर हंड्रेड, अगर इसको ब्रेकआउट दे रिट्रेचमेंट मिले फिर हम यहाँ पर टारगेट देखें, जो अभी लेस लाइकली है। तो अभी मैं जो ट्रेड करूँगा या तो इसको ब्रेकआउट मिले या ऊपर की तरफ अगर ये जाती भी है तो विद इन अ रेंज इसी एरिया में मैं यहाँ पर ट्रेड करूँगा। अगला पेयर गाइज हमारा यूएसडी कैड। अगर यहाँ पर आप देखें यूएसडी कैड 29 जुलाई के आसपास मैंने आपको बताया था कि हम कंटिन्यूसली मार्केट में इसी चैनल के अंदर डाउन में देख सकते हैं। ये एक सपोर्ट एरिया है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से मार्केट नीचे गई फिर एकदम से सॉलिड जंप ऊपर की तरफ। मैंने कहा था अगर ये इसको ब्रेकआउट कर, जब तक हम इससे नीचे नीचे शॉर्ट की पोर्शन देखिए, इसको ब्रेकआउट करे, कोई रिट्रेसमेंट मिले, बाय कीजिए। टारगेट जो आपको बताया था मैंने आपको 130 के आसपास सेम मार्केट उसी एरिया में, तो बहुत ही परफेक्ट टारगेट आपको यहाँ पर मिला है। बहुत ही अच्छा सेटअप था अगर आपने इसमें ट्रेड किया होगा। आपकी न्यूज़ आई थी पिछले हफ्ते जो यूएसडी के लिए काफ़ी अच्छी थी और वहाँ पर इम्पैक्ट भी किया, एनएफपी के नंबर भी आए थे और आप देखिए पूरी तरीके से मार्केट यहाँ पर रैली, नहीं तो यूएसडी पूरी तरीके से वीक चल रहा था। न्यूज़ के बाद आपके पास अच्छी मूवमेंट ऊपर की तरफ मिली है। अब आने वाले हफ्ते में यूएसडी कैड में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर शार्प डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ हुई थी, कंसोलिडेट किया मार्केट ने, उसको ब्रेकआउट किया है, अब रिट्रेसमेंट कर रही है। अगर ये रिट्रेसमेंट करती है यहाँ पर इसी ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करती है 1.28500 का एरिया, तो मैं इसमें अभी बाई की अपॉर्चुनिटी देखूंगा। टारगेट आपका प्रीवियस हाई पहला यहाँ पर या कंटिन्यूसली अगर जाती है वन थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास यहाँ तक का टारगेट देख सकते हैं। विद इन अ चैनल या रेंज जो भी कहें आप, इसमें मूवमेंट आप ट्रेड करने की सोचिए।
अगर ये इसको ब्रेकआउट देती है दोबारा से लेवल को रिटेस्ट कर सकते हैं, तो टारगेट प्रॉफिट आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं। तो अभी यूएसडी कैड में मैं रिट्रेसमेंट मिले बाई की अपॉर्चुनिटी देखूंगा। अगला पेयर गाइज हमारा यूएसडी जेपीवाई, हम यहाँ पर थे 29 जुलाई के आसपास। मैंने कहा था हम यहाँ पर अब मार्केट रिट्रेस कर सकती है, ऊपर की तरफ जाए, जब तक इस लेवल से नीचे नीचे हैं आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिएगा। यहाँ से मार्केट कंटिन्यूसली डाउन में गई, इसी एरिया को नीचे ब्रेकआउट किया। टारगेट जो था मैंने यहाँ पर बताया था अगर रिट्रेसमेंट करके जाती, पर रिट्रेसमेंट आपको नहीं मिली, सीधा कंटिन्यूस मार्केट डाउन में गई है। यहाँ से मार्केट ऊपर गई, दोबारा अगेन एक बार रिटेस्ट, दो बार रिटेस्ट, तीन बार यहाँ पर फेल किया, उसके बाद फिर ऊपर की तरफ। तो अभी कह नहीं सकते क्या इसको ब्रेक किया है या नहीं ब्रेक किया है, ऊपर की तरफ ट्रेंड कंटिन्यू है या नहीं। तो अभी मार्केट इसी एरिया में यहाँ पर अभी स्ट्रगल कर रही है। अब नेक्स्ट वीक में यूएसडी जेपीवाई में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर आप देखिए ये ट्रेंड लाइन जो मार्केट यहाँ पर है, कंटिन्यूसली मार्केट डाउन नीचे की तरफ जा रही है, सॉलिड मूव ऊपर की तरफ अब यहाँ पर आया है। अगर मार्केट यहाँ पर इस एरिया को रिस्पेक्ट करती है, इस लेवल से ऊपर रहती है 133, अगर रिट्रेसमेंट करके भी आए तो टारगेट में 137 तक का यहाँ पर देख सकता हूँ। अगर इसको ब्रेक करे फिर हम 131 नीचे की तरफ देखेंगे। तो इंपॉर्टेंट है ये भी एरिया 133 का, क्या इसको ब्रेक करती है या नहीं, क्योंकि ट्रेंड लाइन भी है। अब ये हमें देखना होगा, ऑब्जर्व करना होगा क्या मार्केट यहीं पर कंसोलिडेट करे, नीचे की तरफ मूवमेंट आए, उसके बाद कोई बाई अपॉर्चुनिटी मिले, फिर आप 37 तक का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। यूएसडी आईएनआर गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट अगर यहाँ पर आप देखें, मैंने कहा था मार्केट इस एरिया में आ चुका है। मैंने कहा था अगर रिट्रेसमेंट करें नीचे की तरफ मूवमेंट देखेंगे, टारगेट आप देख सकते हैं point seventy eight point five seven या seventy eight point one four eight, और मार्केट देखिए कंटिन्यूसली नीचे गई है, यहाँ से कोई रिट्रेसमेंट ज़्यादा नहीं मिली, सीधा यहाँ पर, उसके बाद फिर जंप ऊपर की तरफ, क्योंकि सॉलिड सपोर्ट यहाँ पर थी। तो यूएसडी में थोड़ी वीकनेस मिली, उसके बाद फिर यूएसडी अगेन स्ट्रॉन्ग। अब नेक्स्ट वीक में यूएसडी एनआर में क्या देख सकते हैं, तो गाइज हम यहाँ, यहाँ पर आप देखें इस जो एक रेंज थी इसको इसने ब्रेकआउट किया, अगेन दोबारा से मार्केट में मूवमेंट यहाँ पर है। स्लोली स्लोली हमें देखना होगा मार्केट क्या इसी रेंज में नीचे की तरफ जाती है या नहीं। अगर ये इस लेवल को रिस्पेक्ट करे, यहीं पर कंसोलिडेट करे ऊपर की तरफ, टारगेट आपका विद इन अ रेंज यहीं पर मैं कहूँगा देखना होगा। बाकी, बाकी पेयर को ऑब्जर्व कीजिए, क्या यूएसडी वहाँ पर स्ट्रॉन्ग होता है या नहीं। बाकी पेयर्स के अगेंस्ट यूरो हो गया, जीबीपी हो गया, अगर वहाँ पर वीकनेस मिलती है डेफिनेटली फिर यहाँ पर भी यूएसडी डाउन की तरफ मूवमेंट दे सकता है। नेक्स्ट पेयर हमारा पाउंड येन। यहाँ पर अगर आप देखें, मैं आपको दो तीन हफ्ते से बता रहा हूँ, मार्केट एक तरीके से स्क्वीज कर रही है और इसी रेंज में आप यहाँ पर देख सकते हैं। 29 जुलाई यहाँ पर था, मैंने आपको कहा था ऊपर की तरफ है, शॉर्ट अपॉर्चुनिटी कीजिए, टारगेट आप देख सकते हैं नीचे की तरफ जो हमारा सपोर्ट एरिया है। उसके बाद मार्केट सेम इसी रेंज में यहाँ पर देखिए तो मार्केट डाउन नीचे की तरफ, अब उसी एरिया में यहाँ पर अगेन सेम, इसको ब्रेकआउट नहीं किया, फेक ब्रेकआउट और सेम इसी रेंज में यहाँ पर चल रही है। अब अगले हफ्ते में पाउंड येन में हम क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखें शार्प मूवमेंट नीचे की तरफ और फिर जंप ऊपर की तरफ, और यहीं पर अब अभी कंसोलिडेट कर रही है। तो अभी जो रेंज है जो मैंने बताया हुआ है आपको यहाँ पर, यहीं पर कि मार्केट इसी रेंज में यहाँ पर चल रही है। अगर यहाँ पर हमें टारगेट भी मिलता है, हम बाय के लिए भी देखते हैं तो 165, इससे ऊपर अभी टारगेट में नहीं देखूँगा। तो ये रेंज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमें देखना होगा क्या ब्रेकआउट मिले किधर की तरफ, फिर आप टारगेट देख सकते हैं। तो हमारी जो लोअर जो रेंज की सपोर्ट है 159.686 है और ऊपर की तरफ है 167। अगर इसको भी ब्रेकआउट करें 156 नीचे की तरफ आते हैं, आप नीचे की तरफ टारगेट देख सकते हैं। नहीं तो मैं अभी यहाँ पर अभी इसमें इसी रेंज में मूवमेंट देखूंगा, कोई ज़्यादा लंबे हमें यहाँ पर टारगेट हमें मिल नहीं रहे हैं। अगला पेयर हमारा ओजी जापानीज येन। अगर यहाँ पर आप देखें, अगेन मैंने कहा था आपको कि रिट्रेसमेंट करें, शॉर्ट कीजिएगा, पर यहाँ पर कोई रिट्रेसमेंट ज़्यादा नहीं मिली, सेम यहीं से कंटिन्यूस। और मैंने कहा था अगर यहीं से भी ब्रेक मिले तो डायरेक्टली नीचे हम कहाँ तक का टारगेट देखें 91.686। उसके बाद नीचे गई, फेक ब्रेकआउट ऊपर की तरफ कंटिन्यूसली, अब ऊपर की तरफ हम मार्केट में मूवमेंट मिली है। अब नेक्स्ट वीक में ऑजी जापानीज येन में हम क्या देख सकते हैं, शार्प डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ यहाँ पर ब्रेक, और ये अब ये एक रेंज जो आप देख रहे हैं यहाँ पर देख रहे हैं। तो मैं यहाँ पर देखूंगा क्या अगर ये नीचे की तरफ, अगर आप बाई की अपॉर्चुनिटी देखें तो यहाँ ना देखें, नीचे की तरफ देखें, कुछ आपको रिस्क टू रिवॉर्ड आपका बेटर मिल सके। अगर आप स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाएं, टारगेट प्रॉफिट रेंज अगर ऊपर तरफ जाती भी है आपका 95,500 यहाँ तक का टारगेट आप देख सकते हैं, जब तक ये विद इन अ रेंज इसी रेंज में रहे। अगर रेंज के नीचे की तरफ ब्रेकआउट करे फिर हम यहाँ पर 90.500 का टारगेट देख सकते हैं। तो मैं बाय के लिए देखूंगा जब तक अगर ये इस मार्केट इसी रेंज को यहाँ पर बिल्डअप करे और फिर कोई बाय की अपॉर्चुनिटी मिले। यूएसडी स्विस फ्रैंक गाइज, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर भी मैंने आपको बताया था कि मार्केट में हम कंटिन्यूसली डाउन मूवमेंट में चल रहे हैं और इसी चैनल के अंदर आप ट्रेड कर सकते हैं। ऊपर की तरफ जाए सेल कीजिए, नीचे की तरफ बाय, और हम जा सकते हैं नीचे पॉइंट नाइन्टी थ्री थ्री एट तक। तो यहाँ पर उसने जो ये सपोर्ट थी जो मैंने आपको बताई थी, इसको ऊपर की तरफ ब्रेकआउट किया, रिट्रेसमेंट मिली, अगेन टारगेट नीचे जो मैंने आपको बताया था कि अगर हम इसको ब्रेकआउट करते हैं ऊपर की तरफ फिर रिट्रेसमेंट में आप यहाँ पर टारगेट देख सकते हैं। अब नेक्स्ट वीक में अगर हम देखें यहाँ पर क्या हमें ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो सेम यहाँ पर आप देखिए डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ शार्प मूवमेंट कहाँ पर है, हम दो बार यहाँ पर रिटेस्ट कर चुकी है और ऊपर की तरफ भी, तो एक रेंज यहाँ पर बनती हुई नज़र आ रही है। अब हमें देखना होगा ये रेंज में इसी में मार्केट चलती है या अगर ब्रेकआउट मिले भी तो point ninety seven two fifty तक का टारगेट मैं यहाँ पर देख सकता हूँ। तो मैं अभी ऑब्जर्व करूँगा market same within a range. अगर यहाँ पर आपको कोई बाई अपॉर्चुनिटी मिलती है आप यहाँ पर बाई कर सकते हैं, स्टॉप लॉस नीचे लगाएं, टारगेट प्रॉफिट आपका पहला यहीं पर और दूसरा नाइन्टी सेवन टू फिफ्टी के आसपास। अगला फिर गाइज हमारा यूरो जीबीपी, अगर यहाँ पर आप देखें शार्प डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ हुई थी और 29 जुलाई मैंने आपको कहा था कि यहीं पर मार्केट अभी इसी रेंज में चलेगी, इसी रेंज में यहाँ पर मार्केट मूव करेगी और वही देखिए मार्केट ने यहीं पर मूव किया है, कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं मिली है, आ, कोई ब्रेकआउट भी नहीं मिला। अगर ऊपर की तरफ गए तो रेंज के अंदर ही आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, अगर ब्रेकआउट मिलता फिर हम ऊपर की तरफ टारगेट देखते हैं। अब नेक्स्ट वीक में यूरो जीबीपी में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर शार्प मूवमेंट नीचे की तरफ मार्केट रेंज में रही और ये ब्रेकआउट ऊपर की तरफ दिया है। अब यहाँ पर आपको कोई भी रिट्रेसमेंट नीचे की तरफ मिले तो मैं बाई की अपॉर्चुनिटी देखूँ, अब यहाँ पर हो नीचे की तरफ हो कहाँ तक भी जाती है और हम टारगेट देखेंगे 8500 के आसपास इसमें, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए ये ट्रेंड लाइन भी आ रही है तो इसको भी हमें ख्याल रखना होगा। तो पहला टारगेट आपका यहीं पर होना चाहिए जो आपकी प्रीवियस हाई है eighty four थाउजेंड के आसपास और एटी फोर सिक्स हंड्रेड आपका दूसरा टारगेट, और फिर अगर अल्टीमेटली हम जाते भी हैं एटी फाइव हंड्रेड यहाँ तक का टारगेट आप इसमें देख सकते हैं। तो मैं यूरो जीबीपी में बाई की अपॉर्चुनिटी देखूँ अनलेस ये सपोर्ट को ब्रेक करे और फिर नीचे की तरफ हम एटी टू सेवन सिक्स थ्री का टारगेट देखें। तो गाइज ये मेरे इस हफ्ते का forex के ऊपर फोरकास्ट था। आप अपनी एनालिसिस कीजिएगा और उसके बेस पे ही अपने ट्रेड लीजिएगा। दूसरा जो वीडियो होगा जो मेटल्स, गोल्ड और बिटकॉइन के ऊपर होगा वो, वो भी मैं जल्दी रिलीज कर दूँ, आप उसको भी देख सकते हैं। अगर आपको इससे कुछ हेल्प मिल रही है please like the video, share कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे भी इससे हेल्प मिलती रहे और मैं कंटिन्यूसली वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। तो अभी के लिए धन्यवाद, thank you, take care and good bye.